यह जितने भी गल्स बैठी हुई है यह सभी गल्स जो है एक सक्सीज को डिनोट कर रही है किसको डिनोट कर रही है x axis को denote कर रही है ठीक है जो आप जो ये राइट साइड में है ये जो जितने भी गल्स बैठी हुई है ये सभी positive x axis को denote कर रही है positive x axis को और ये बीच की जो value है ये हमारा origin है ये हमारा क्या है origin ठीक है ये हमारा origin है और इसके right साइड में ये सभी गल्स positive number को denote करती है 1 से लेकर 10 त 10 तक माइनस 1 से लेकर माइनस 10 तक जो है सारी नेगेटिव एकसीज को डिनोट करती है और यह अपर साइड में जो आगे की साइड में बच्चे बैठे हैं हैं यह सभी y-axis को डिनोट करता हैं लड़के लड़के जो हैं सभी y-axis को डिनोट कर रहे हैं और इधर वाले लड़के आपके Cartesian plane का Cartesian plane का कोई एक point बोला जाएगा और उसके according यह हमारा first quadrant तो यह हमारा जो है first quadrant है कौन सा quadrant है यह? first quadrant उसके बाद हमारा second quadrant यहाँ पर third quadrant और यह आपका fourth quadrant मैं एक point बोलूँगा उस point को आपको यह बताना है कि यह कौन से quadrant में होगा जो बाकी पहले जो उस quadrant में पहुचने के लिए आपको पहुचना है ना तो जैसे मैं point बोलूँगा तो एक सक्सीज पर यह उसका abscissa जितना है उस number की girls खड़ी होगी और उसका ordinate जितना है उस number का boys खड़ा होगा ठीक है? तो point है जीरो क्या है? क्योंकि y's में क्या है आपका? जीरो है तो इसलिए y axis का कोई खड़ा नहीं होगा केवल क्या रहेगा? एक सक्सीज का खड़ा होगा ठीक है बहुत वड़िया चलिए 3,2 अब 3,2 second point 3,2 तो देखे 3 number की number दिखाई यह अपना 3 number number 3 ठीक है? एक सक्सीज का यानि एपसी सा हमारा 3 है और y axis का कह नमबर अपका 2 y axis का number 2 ठीक है? चलिए कौन सा quadrant आएगा? फर्स quadrant 3,2 कौन सा quadrant में आएगा? फर्स quadrant में चलिए, मूव कीजिए चलो भई, मूव कीजिए यह मूव करके 3 number दिखाओ अपने number दिखाईए यह 3 ऐसे ठीक है? तो पॉइंट कौन सा है हमारा? 3,2 3,2 जो है हमारा फर्स quadrant के इंदर लाई करेगा ठीक है? नेक्स्ट पॉइंट है हमारा 5,-3 5,-3 5,-3 5,-3 कौन सा quadrant आएगा? 4th quadrant 4th quadrant है ना? आपका number 5 है और आपका minus 3 चलिए 4th quadrant में चलिए आपके faces उसी direction में होने चाहिए जिस direction में है अपने अपने number दिखाईए इदर को 5,-3 ठीक है? यह 4th quadrant में है अपने अपने number है उसके बाद next point minus 4,-4 minus 4,-4 कहाँ पर है? minus 4,-4 चलिए कौन सा quadrant आएगा यह? 3rd quadrant 3rd quadrant के according minus 4,-4 चलिए नंबर दिखाईए 4,-4 बहुत बढ़िया next minus 2,5 minus 2,5 minus 2,5 second quadrant आएगा minus 2,5 second quadrant आएगा second quadrant वाले move कीजिए second quadrant नंबर दिखाईए अपने दोनों मिलागे minus 2,5 ठीचाई